हलो गुद मॉनिंग बच्चो आप लोग पहुत अच्छे से होंगे कल मेरे आपको इस मैस की वीडियो में आपको एड के सम्स प्रैक्टिस कराई थी आज हम करेंगे सिंगल डिजिट सब्ट्रैक्ट सम्स इसका मतलब होता है माइनस घटाना कम करना ठीक है बच्चो तो देखिए यह देखिए मैंने इस देड डाल रखी है यह हेडिन डाल रखी है सिंगल डिजिट सब्ट्रैक्ट सम्स और सब्ट्रैक्ट का निशान ऐसा होता है जहां निशा तो आपको यह मानस वाली यह सब्ट्रेक के सम्स करने हैं, तो चलिए हम शुरू करते हैं अपने यह सम्स, देखिए मैंने सुछ डिजिट उतार रखी है अपनी यह सिंगल वाली, इसको किस तरह से करेंगी देखिए, चलिए करते हैं, तो आप यह 6 है, 6 लैंड डालेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ठीक है, अब नीचे कितनी है, कितने लिखी है हमें नीचे लिजट, 3, अब हम क्या करेंगे, यह पीछे से 3 डिजट हम काट देंगे, तो काउंट करेंगे पहले, 1, 2, 3 3 digit ली हमने पीछे से ऐसे कार दी अब हम कितनी डिजिट बची है उसको हम काउंट करेंगे 1, 2, 3 कितनी लैंग बची है हमारे पस 3 लैंग बची है ठीक है? तो हम यहाँ पे 3 लिख देंगे ठीक है? इसके बाद देखिए इस तरह से इसको करेंगे 5 है 5 रन डालेंगे 1, 2, 3, 4 5 अब नेचे कितने लिखिए है? 4 तो हम क्या करेंगे? इसमें से पीछे से हम 4 लैंट कार देंगे 1, 2, 3, 4 तो 4 यह कार दिया कितने लैंट बची हमारे बस? 1 तो हम 1 लिखिए ठीक है? उस बाद देखिए यह वाला से लिखिए 7 है 7 लैंट डालेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 7 है 4 लैंट हम कार देंगे 1, 2, 3, 4 4 लैंट कार देंगे कितने लैंट बची? 1, 2, 3 3 लैंट हमारे पास बची इस बाद देखिए यह वाला है इसमें 3 है 3 लैंट डालेंगे 1, 2, 3 नेचे कितने 3? तो हम क्या गरेंगे? इन 3 लैंट को हम कार देंगे अब हमारे पास क्या लाएनए बची? हमारे पास कुछ भी लाएन नहीं बची 0 तो 3 हमें से 3 गया 3 में से 3 हमें कार दिया तो कितना बचा? 0 ठीक है? इसके बाद देखिए 8 है 8 है 8 लैंट डालेंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 8 में से हम 6 लैंट कार देंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 लैंट हमने कार दी कितने लैंट बची हमारे पास? 1, 2 तो यहां 2 लिखतेंगे इसके बाद देखिए 3 है 3 लैंट डालेंगे 1, 2, 3 3 में से हमने कितने लैंट कार देंगे हमको क्या लिखा है? 0 तो मतलब हमें कुछ नहीं कार दना तो कुछ नहीं कार दना तो हमें कितने लैंट बचेंगे 1, 2, 3 हमें थिरीखी थिरी लाइन लिख देंगे ठीक है तो इस तरह से आप लेगे हमने ये सब्ट्रैक के सम्ज़ कर लिए हैं आई होप आपको बहुत अच्छे समझ आ गया होगा ठीक है तो आपको इसी तरह सब में कॉपी में प्रैक्टिस करनी है ठीक है ओकी बाई